सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, हमारे इस एजुकेशनल यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Oflomac Oral Solution के बारे में। हम बताएंगे इस Oflomac Syrup के यूजेस के बारे में, डोज के बारे में, साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसकी price क्या होती है, इसका कंपोजिशन क्या होता है और इसे कितने दिन तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इन्हीं बातों पे चर्चा करूंगा इस वीडियो में, इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर शुरू से अंत तक देखें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Oflomac एक एंटीबायोटिक है जो कि आज से नहीं, काफ़ी लंबे समय से इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल डॉक्टर लोग करते हैं। Oflomac आपको 30 एम एल बॉटल पैक में मिल जाता है, जिसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें ईच 5 एम एल कंटेंट्स देखने को मिलता है। Ofloxacin इसमें 50 एम जी मिला हुआ है। दोस्तों, ये एक एंटीबायोटिक है जो कि एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन को क्योर करने का काम करता है। Oflomac के यूजेस की बात करें तो दोस्तों ये निम्न समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है। Oflomac आपको टेबलेट भी मार्केट में मिल जाता है जो कि 100 एम जी और 200 एम जी टेबलेट के रूप में आता है, लेकिन जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ ये ख़ास तौर से बच्चों के लिए है, जिसमें Ofloxacin 50 एम जी डाला गया है। दोस्तों, इसके निम्न फ़ायदे हैं, जैसे कि अगर किसी बच्चे को सर्दी ज़ुकाम की शिकायत है या फिर खांसी आ रही है, सूखी खांसी की शिकायत हो या फिर गीली खांसी की शिकायत हो, तो उन कंडीशन में इस Oflomac Syrup का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर किसी बच्चे को फीवर की शिकायत हो जाती है, यानी कि उसे टाइफाइड का फीवर हो जाता है या फिर वायरल फीवर की शिकायत होती है, तो उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर किसी बच्चे को यूरिन इन्फेक्शन की शिकायत होती है, पेशाब करते समय जलन होना, पेशाब रुक रुक के होना, पेशाब करते समय दर्द होना, तो उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही ये एंटीबायोटिक दोस्तों, अगर स्किन पे किसी तरह के इन्फेक्शन हो जाता है, फोड़े फुंसी हैं, कोई घाव है, कट पिट गया है, तो उन तरह के घाव को भी सुखाने के लिए इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। ये एंटीबायोटिक काफ़ी अच्छी एंटीबायोटिक है और काफ़ी सस्ता पड़ता है। दोस्तों, 30 एम एल का बॉटल लगभग आपको 20 से 25 रुपए में ये ईज़िली किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है।
साथ ही दोस्तों, ये एंटीबायोटिक अगर किसी बच्चे को गले में इन्फेक्शन हो जाता है या फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है या फिर आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है या फिर लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है तो उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक को चलाया जाता है। दोस्तों, ये किसी तरह के इन्फेक्शन को क्योर करने का काम करता है। यहाँ तक कि दोस्तों, जो एंटी डायरियल ड्रग आते हैं उनमें भी आपको ओफ्लॉक्सासिन देखने को मिलता है। यानी कि हल्की फुल्की दस्त की समस्या हो तो वो भी ओफ्लोमैक सिरप के इस्तेमाल करने से ठीक हो जाता है। तो ये थे दोस्तों इसके यूजेस के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में और कितने एज में कितना डोज दिया जाता है। तो दोस्तों ये 50 एम जी का सिरप है जिसका इस्तेमाल जो है पाँच महीने से ऊपर के बच्चों में इसका किया जाता है और इसे जो है तीन या चार साल तक के बच्चों में दे सकते हैं। दोस्तों ये एंटीबायोटिक काफ़ी अच्छी एंटीबायोटिक है, सस्ती है, लेकिन काम भी इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ही कम देखने को मिलता है। डोज की बात कर रहे थे तो दोस्तों इसे पाँच महीने से ऊपर और तीन या चार साल तक के बच्चों में दे सकते हैं। इसका जो डोज है अगर दस पाँच महीने से ऊपर और दस बारह महीने का बच्चा है तो उसे जो है साढ़े तीन से चार एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। यहीं बच्चा अगर बारह महीने से ऊपर और दो तीन साल का है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन इसमें ओफ्लॉक्सासिन 50 एम जी डाला गया है। अगर जिन बच्चों को ओफ्लॉक्सासिन साल्ट से एलर्जी होती है तो उन तरह के बच्चों को ना दें। इसके देने से आपको ईचिंग की समस्या हो सकती है या स्किन रेड हो सकता है, ददोरा पड़ सकता है या फिर चक्कर आना, धुंधली दृष्टि, घबराहट होना, इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो ये था दोस्तों ओफ्लोमैक सॉल्यूशन के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।